Get out my head. Get out my head. Get out my head. Get out my head.
तो स्वागत है फिर से मेरे blog में।
Get out my head.
तो आज हम आए हैं Delhi Red fort museum यानी कि लाल किला संग्रहालय।
Get out my head.
और आप ये टोपी देख रहे हैं, ये नेताजी सुभाष चंद्र बोस की है। ये पूरा Museum ही नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी के लिए बनाया गया है। यहाँ पे रखी सारी वस्तुएं नेताजी की हैं। और जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की तलवार और मयान। जी हाँ, ये जो आप तलवार देख रहे हैं ये नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की है। आगे चलते हैं, आगे क्या है। और ये है आज़ाद हिंद फौज के सैनिकों का पहचान पत्र, जो आज़ाद हिंद फौज बनाई थी नेताजी ने, तो उनके सैनिकों का ये पहचान पत्र है। आगे चलो मामा जल्दी चलो। यहाँ क्या है? यहाँ पे है भाई आज़ाद हिंद फौज के तमंगे और पदक। ये आज़ाद हिंद फौज के सैनिकों के तमंगे और पदक हैं जो मेडल दिए जाते थे वो हैं भाई। और ये हैं आज़ाद हिंद फौज के दिल्ली अभियान के दौरान मणिपुर में प्रचलित जापानी मुद्राएं। उस समय के भाई मुद्राएं हैं, जापानी मुद्राएं। कितने कितने के हैं भाई? 100 रुपये और 10 रुपये। ये है भाई कंधों पर लगाए जाने वाले बैच, जो बैच लगाए जाते हैं मेजर बड़े अधिकारियों के कंधों पर, ये वो बैच है भाई। और ये है भाई नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की कुर्सी। भाई क्या डिज़ाइन है कुर्सी को, एकदम नई। चलो भाई फिर चलते हैं आगे। इस पूरे Museum में सिर्फ आपको नेताजी की ही यादें मिलेंगी, उनकी लिखी हुई किताबें, उनके जीवन काल में प्रचलित घटनाएं यहाँ पे आपको सब मिलेगी। और यहाँ पे भाई चल रहा है अंदर प्रोजेक्टर। इस प्रोजेक्टर में आपको नेताजी के बारे में ही दिखाया जाता है, उनके जीवन काल में क्या क्या हुआ था, क्या नहीं हुआ था, सब दिखाया जाता है। ये जो आप बुक्स देख रहे हैं ये नेताजी की है। ये जो मुद्राएं रखे हैं ये भी नेताजी की है। वो साइड में डायरी रखी है वो भी नेताजी की है। और ये भाई नेताजी के बचपन की फ़ोटो है अपने दोस्तों के साथ, जो चश्मे लगाकर खड़े हैं ये नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी ही हैं। भाई क्या स्टाइल में है भाई। 13 अप्रैल 1919। ये है भाई यादें जलिया। ये यादें जलिया, जलियांवाला बाग के ऊपर यहाँ पे एक Museum बनाया हुआ है भाई। 13 अप्रैल 1919, उस दिन शायद बैसाखी का दिन था जब निहत्थे भारतीयों पर जनरल डायर ने गोली चलवा दी थी। ये उसी के ऊपर बनाया गया है। और सामने ये क्या लिख रहा है इसके देखते हैं। 13 अप्रैल बैसाखी का दिन।
तो अब हम आ गए हैं भाई आगे। आगे फ़ोटो लग रही है बहादुर शाह जफ़र और नाना साहिब की। बहादुर शाह जफ़र एक जाने माने शायर थे और प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के सेना का नेतृत्व भी बहादुर शाह जफ़र ने ही किया था। अंग्रेज इतनी क्रूरता करते थे भाई, जो क्रांतिकारी थे उनको तोप पे आगे बांध के, तोप पे आगे बांध के उनको उड़ा दिया जाता था तोप से। एक साथ सभी क्रांतिकारियों को एक साथ तोप से आगे बांध कर उनको उड़ा दिया था अंग्रेज़ों ने। और ये पूरा Museum उसी बात को दर्शाता है। यहाँ पर रखे हैं भाई हथियार। ये है तलवार, ये तलवार है नाना साहिब की और ये अगली तलवार है बहादुर शाह जफ़र की। ये भाई तलवार है उस समय की। और मामा चलो आगे चलो। ये भाई उस समय के तीर कमान रखे हैं यहाँ पे। ये तीर भाई लोहे के तीर हैं, लोहे के तीर और तलवार। आगे चलो ना, अरे चलो यार आगे। ये भाई शंख रखे हैं यहाँ पे, तो युद्ध से पहले शंख बजाए जाते थे ना, ये वो है, ये भी रखे हैं भाई। और ये जो रखे हैं उस समय के जो भी मतलब संदेश भेजे जाते थे एक राजा से दूसरे राजा के लिए, ये सब भाई वो लिखे हुए हैं यहाँ पे। ये भाई उस समय की बंदूक, अरे भाई ये कौन सी बंदूक है, अरे बाबा ये तो मैंने फिल्म हेरा फेरी में देखी थी, इनकी कीमत बहुत है। 1 2 3 4, क्या बात है। ये भाई हथियार रखे हैं और साइड में ये हथियार भी भाई अलग ही क्वालिटी के हैं। ये भाई कुल्हाड़ी और ये भाई बड़ी बंदूक। हथियारों की तो मौज थी भाई, क्या बात है। ये है भाई वस्त्र, ये भाई नाना साहिब की ड्रेस है।
उनकी ड्रेस है नाना साहिब की, और ये उनकी जो मिसेस थी रानी, ये उनकी ड्रेस है भाई। ड्रेस क्या आधी ड्रेस है, बाकी पता नहीं कहाँ गई, ये आधी ही ड्रेस है। अब आ गए भाई आगे, हम आ गए भाई आगे। आप देख सकते हो ये वही तोप है जिससे हमारे भारतीय सैनिकों को या क्रांतिकारियों को आके बांध के उड़ा दिया जाता था। फोटो में आप स्पष्ट रूप से देख भी सकते हैं कि एक साथ 3-3 4-4 बंदों को तोप से आगे बांध के उड़ा दिया जाता था भाई। इतनी क्रूरता, इतनी निर्दलीयता, मतलब इतना अत्याचार, जनसंहार, बहुत बुरा ही किया था उन्होंने। यह है भाई सेलुलर जेल, आप इसे नर्क भी कह सकते हैं, क्योंकि यहीं पे हमारे क्रांतिकारियों को, भारतीयों को इस जेल में रखा जाता था, प्रताड़ित किया जाता था, बहुत बुरी तरह मारा पीटा करते थे, जंजीरियों से बांध कर रखते थे। ये पत्थर पे, ये पत्थर की शिलापीठ बनाई हुई है। खैर अब तो इसमें डेंटिंग पेंटिंग करा के इसको ठीक ठाक करा दिया है। बाकी यहाँ पे देखो आपको कोड़े भी रखा है यहाँ पे, कोड़ों से मारते थे। ये बेल है पीछे रखी है, जंजीर, इन जंजीर से बांधते थे। बताओ यार, ये प्रताड़ित करने के लिए है पाइप, क्या पाइप में पानी डालकर उन्हें प्रताड़ित किया जाता था। और भाई ये लालटेन है उस समय की, यहीं पे वो सोते थे कैदी। और इसमें भाई अंदर उनके वस्त्र रखे हैं, बोरी, जो बोरी को फाड़ के जो बना देते हैं ना, ऐसे उनके वस्त्र है भाई। बताओ यार, इस देश की आज़ादी के लिए क्या क्या झेला है हमारे क्रांतिकारियों ने। यह है भाई वो जेल जिसके ऊपर ये पूरा Museum दर्शाया गया है, सेलुलर जेल असली। ये भाई उस समय के कुछ लेटर या पत्र हैं जो लिखे जाते थे, भेजे जाते थे बाय डाक, एक तरफ से दूसरी तरफ। तो इसी के साथ Vlog होता है समाप्त। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। जय हिंद, जय भारत।